नमस्कार साथियों, Active Kisan चैनल पर आप लोगों का स्वागत है। मैं राहुल कुमार, reaper binder mechanic. साथियों, आज हम लोग सीखेंगे कि रीपर बाइंडर थ्री व्हील या फोर व्हील का जो बड़ा पुली या मेन पुली जो है उसको कैसे खोलें। मेन पुली को खोलने के लिए हम लोग सबसे पहले इसके पंजे को जाम कर देते हैं। जाम करने के लिए गुटका लगाते हैं और भी बेल्ट को उल्टा घुमाते हैं। जैसे ही देखिए हम लोगों ने इसे ज़ोर से झिटकी देकर उल्टा घुमाया, यह खुल गया है। इसे खोलने के लिए आप लोगों को इसे उल्टा घुमाना होगा। देखिए उल्टा घूमकर यह खुल रहा है। इसके बाद हम लोग इसका भी बेल्ट उतार देंगे। उल्टा घुमाने के लिए आप लोग एक लकड़ी का गुटका लेकर इसके फ्रॉक और जो एल्युमिनियम की बॉडी है उसके बीच में रख कर दीजिएगा, जिससे कि यह जाम हो जाएगा। इस तरह से हमारा यह मेन पुली खुल गया है। तो ये जो हमारे किसान भाई यहाँ पर इस रीपर को लेकर आए थे, इनका आने का मुख्य उद्देश्य यह था कि इनकी जो क्रैंक की बेयरिंग है वह फूट चुकी है। तो अब हम लोग उसके आगे क्रैंक की बेयरिंग खोलेंगे। क्रैंक की बेयरिंग खोलने के लिए यहाँ पर जो चार बोल्ट है, हमें उस बोल्ट को खोलना होगा, जो कि आप लोग देख पा रहे हैं कि हम लोग उसे खोल रहे हैं। इसे खोलने के बाद हम लोग नीचे से ऊपर की ओर इस क्रैंक को बाहर निकालेंगे। तो आप लोग वीडियो में लास्ट तक बने रहें। हर एक स्टेप मैं आप लोगों को दिखाऊंगा करके कि कैसे क्रैंक बाहर निकलता है। ये देखिए हम लोगों ने एक लंबी रॉड ली और इस रॉड के माध्यम से हम ऊपर की ओर क्रैंक को ठोकेंगे। ऊपर की ओर क्रैंक पर जब दबाव पड़ेगा तो वह क्रैंक बाहर की ओर निकलेगा। तो आप लोग वीडियो को अगर लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए एवं चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ये देखिए वो नीचे से ठोकने के बाद ये क्रैंक ऊपर की ओर आराम से निकल रहा है। इसे निकालने में बहुत थोड़ा चेन फंस जाता है, इसलिए परेशानी होती है। हमने आपको पहले ही बता दिया था कि इस क्रैंक का बेयरिंग फूट चुका है। तो आइए देखते हैं। देखिए इसका बेयरिंग साफ तौर पर पता चल रहा है कि फूट चुका है, बेयरिंग का सारा गोली भी गिर चुका है। अब हम लोग इसके इस प्लेट को बाहर निकालेंगे और इसे हम बाज़ार भेज देंगे। इसका नया का कीमत साढ़े सात हज़ार से लेकर आठ हज़ार के बीच में मिलता है, लेकिन अगर इस कोई अच्छा बेयरिंग मिस्त्री मिल जाएगा तो वह इसे बना भी देगा।
तो इस प्लेट को निकाल कर हम लोग इसे बाज़ार भेज देंगे बेरिंग मिस्त्री के पास, जो इसे 1200 से 1500 के बीच में हमारे किसान भाइयों को बनाकर दे देगा। तो आप लोग को को मैं एक बार फिर से कहना चाह रहा हूँ, अगर वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एवं अपने मित्रों के साथ साझा कीजिए, किसान भाइयों के साथ इसे शेयर कीजिए ताकि यह वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक पहुँच सके और वह आत्मनिर्भर होकर अपनी गाड़ी को स्वयं ठीक कर सकें। तो अब हम लोग इस प्लेट को निकाल रहे हैं। यह एल्युमिनियम की बड़ी है, इसलिए इसे थोड़ा सावधानी पूर्वक ऊपर से ठोकना होता है, नहीं तो इसके फूटने का डर बना हुआ रहता है, इसलिए इसे बहुत ही सावधानी से निकालना पड़ता है। इस प्लेट को निकालने के बाद हम लोग इसके रबर बूट को भी निकालेंगे। ये देखिए, ये बेरिंग साफ तौर पर पता चल रहा है कि फूटा हुआ है, तो इसे हम लोग बेरिंग मिस्त्री के पास भेजेंगे, जिसके बाद यह बनकर आ जाएगा मात्र 1200 से 1500। कारण इसका कीमत सात से आठ हज़ार के बीच पड़ता है। यह देखिए, इसमें जो चेन चलती है इसका दांत अभी बिल्कुल ही सही है। तो आप लोगों को वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद। आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें एवं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।